हेलो गाइज आज हम बात करेंगे पराज इंडस्ट्री लिम्टेट कंपनी के सेयर के वारे में और इसका फुल फंडामेंटल और टेकनिकल एनलाइज आज हम करने वाले हैं तो जुड़े रहिए गाइस वीडियों में लाश तक और अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइ कीजिएगा फ्रेंड्स हमने बहुत सारे स्टॉक इस अपने यूट्यूब चैनल पर अपरोड किये हुए हैं जिन में से काफी सारे स्टॉक ने सो परसंट से ज्यादा का भी हमें प्रॉफिट दिया है पिछले 6-7 महीनों के अंदर तो वह जो स्टॉक हैं उनका लिंक में वह सब्सक्रों कर रहे हैं तो आप हमारी वीडियो चेकाओड कर सकते हैं और वह से आप खुद रिलाइज कर सकते हैं Mai Front स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो पर आज इंडेस्ट्री इस कंपनी का जो लास्ट ट्रेडिंग प्राइस था वह था 341.50 और जो लास्ट ट्रेडिंग सेशन था मतलग कि फ्राइडे का जो ट्रेडिंग सेशन था उसके अंदर इस सेर में 2.17% की तेजी आई थी फ्रेंड जो मार्केट है वो पिछले चार से पांच दिनों में काफी ज्यादा नीचे आ गई है लेकिन यह जो सेर है यह सेर उसी रेट्सियों में ऊपर आया है यह नीचे नहीं गया यह उपर आया है तो बहुत ही स्ट्रॉंग पोजिशन के साथ यह सेर बना हुआ है और आने वाले इसको परचेम जो है इस सेर की वह सोला परचेम और जो रिटन इन कापिटल एमप्लोईड है वह और आतारिस परसेंट तो फ्रेंट सर्चेम डॉंट इस क्यूंट आए इस ऐसेर के की अगर बात करें तो 0.58 इसकी की डैटेट क्यूट है और यह जो कंपनी है यह एक यह लो की वो है 0.49 की जो एक से कम है अगर हम P E Ratio की बात करें तो कमपनी की पी रेशियो 41 की है जबकि इंडेस्ट्री का जो पी रेशियो है वो 10 का है तो यह जो सेर है यह अपने इंडेस्ट्री के पी रिश्यों से बहुत ऊपर ट्रेड कर रहा है जिसकी वजह से यह जो सेरे यह बहुत ही ज्यादा expensive valuation पे अभी आपको मिल रहा है अगर dividends track record की बात करी जाए तो जो company है वो बहुत अच्छे dividend announce करती है investors को distribute करती है और उसका dividend payout ratio है वो है 49% का awesome dividend payout ratio friends आप इस company को dividend point of view के से भी अपने portfolio में include कर सकते हैं और एक regular dividend इस company से आप कमा सकते हैं अगर technicals की बात करें जो share है यह bullish trend के अंदर trade होता हुआ हमें दिख रहा है अगर 52 week high और low की हम बात करें तो 52 week जो low है वो 289 का है और जो 52 week high था वो था 448 रुपेगा फ्रेंड से यह दो से तीन weeks के अंदर अपना जो 52 week high है उसको touch कर दोगा और एक new or high यह बनाने वाला है क्योंकि इस share के अंदर बहुत ही ज्यादा तेजी आज आपको देखने को मिलेगी और आने वाले टाइम में यह तेजी लगादार इस share पर रहने वाली है अगर market cap की बात करें तो 6,318 करोड के साथ यह जो company है यह एक mid gap company है और अगर sector की बात करी जाए तो engineering sector की company है और खासकर industrial जो equipments होते हैं जो ethanol blending के लिए जो equipments यूज किये जा रहे हैं क्योंकि हम green energy की तरफ transfer हो रहे हैं तो जो petrol है और जो diesel है उनके अंदर ethanol का यूज बढ़ने जा रहा है तो ethanol जो बनता है उसके लिए जो capital equipment जो चाहिए होते हैं industrial जो equipments चाहिए होते हैं उनको यह बनाती है company से बहुत ज्यादा expensive valuation पे अभी आपको मिल रहा है अगर growth की बात करें तो 78% sales में growth है annually 72% operating profit grow हुआ है annually और 85% से net profit इसमें grow हुआ है तो overall company के जो records है वो काफी अच्छ है share holding अगर pattern की बात करें तो FFIs ने इस company के अंदर पैसा लगाया हुआ है mutual funds ने भी पैसे लगाये हैं इस company के अंदर और जो other domestically institutional investors उन्होंने भी पैसे लगाये हुए है तो बहुत अच्छा share holding mix आपको यहां देखने को मिल जाता है अगर returns की बात करें तो 3 महीने में negative returns है 6 महीने के अंदर positive returns है और एक साल के अंदर company ने negative return दिया है लेकिन दो सालों में 435 परसेंट का return और आने वाले टाइम में बहुत अच्छा profit आप यहां से निकाल सकते हैं क्योंकि यह pure ethanol blending का काम करते हैं ethanol blending के लिए जो equipment चाहिए होते हैं वह equipment बनाती है company पराज industry जो profile है वह यहां से आप check out कर सकते हैं यह इनकी profile है company क्या करती है क्या-क्या इनकी core competencies है इनके जो design है plant and equipment है यह सारी चीज़ आप यहां से देख सकते हैं friends company profile आप check out कर सकते हैं बात करें अगर profit loss की तो बहुत अच्छा sales का growth है company के साथ में जो operating profit है उसमें भी बहुत अच्छा growth देखने को मिल रहा है interest की जो cost company के वो कम हो गई है जो की indicate कर रही है कि जो company है वो अपने कर्जों को कम कर रही है और net profit में भी बहुत अच्छा growth आपको देखने को यहां मिल जाता है अगर balance sheet की बात करें तो company के उपर जो boring से वह 0-0 की है company के उपर जो कर्जी है वो है ही नहीं और other long term liabilities की बात करें तो उसमें भी बहुत अच्छा company ने क्या कर रहा है रीपेमेंट कर रहा है liabilities को अपनी कम कर रहा है 15 करोड से घटा के 11 करोड की हो चुकी है यह liability fixed asset जो है वह वह वैसे की वैसे ही बनी हुई है और current asset के अंदर भी बहुत अच्छा increment इस company के share में देखन की बात करें तो company अपने business operation से positive cash flow generate कर रही है और साथ में 1434% का positive change है company की cash flows में तो cash flow awesome cash flows है companies के बास business operation से company positive cash flow generate कर रही है तो profit loss की जो position है वह बहुत अच्छी है वह बहुत हाई है जिसकी वजह से जो इसका share है वह आपको बहुत ज्यादा expensive valuation पर देखने को मिल रहा है अगर बात करें technicals की तो company का जो सेयर है वह फिलाल 341 रूपे के range पर बना हुआ है जबकि 50 day dma जो है वह 365 रूपे का है और जो 200 dma है वह 358 रूपे का है तो फिलाल जो सेयर है वह 200 dma और 50 day dma इन दोनों से नीचे trade कर रहा है और बहुत ही जल्दी यह gap बरने वाला है आने वाले दो से तीन weeks के अंदर यह जो gap यह फिलाउट हो जाएगा और आपको बहुत अच्छा property यहां देखने को मिलेगा bollinger band जो है वह monthly basis पे बुलीज है OBV जो है वह weekly और monthly दोनों ही basis पे बुलीज है तो friends overall sector बहुत अच्छा है अच्छा के अंदर position बना सकते हैं और आने वाले टाइम में बहुत अच्छा का सब्सक्राइब नहीं करें तो friends प्लीज चैनल को सब्सक्राइब किजिएगा और हमारे उन सेरों के लिस्ट हमने description में डाली हुई है जिन्हों ने बहुत अच्छा पर्फॉर्म करा है और आपको 6-7 महिनों के अंदर पैसा डबल करके दिया है तो friends वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत सुक्रिया और अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं करें तो प्लीज यार उ सब्सक्राइब वीडियो